Capital और Rajasthan Royals ke bich का match. Rajasthan Royals की तरफ से बेहतरीन बैटिंग हुई। हालाँकि Riyan parag ने शुरू में थोड़ा सा डिस्टर्ब नजर आए और रन वहां पे नहीं बन रहा था, चूंकि विकेट पहले से गिर चुके थे। यशस्वी जायसवाल पांच रन बना के आउट हो जाते हैं, बटलर ग्यारह रन बना के आउट हो जाते हैं, संजू सैमसंग पंद्रह रन बना के आउट हो जाते हैं और जल्दी में ये तीनों टॉप ऑर्डर ढह जाता है और Riyan parag पे दबाव बन जाता है। और वहां पर Rajasthan Royals ने एक अच्छा काम किया कि अश्विन को आगे प्रमोट किया और अश्विन वहां जाके लगभग तीन छक्के रेगुलर कंटिन्यू लगाते हैं और वहां से मैच की और Rajasthan Royals के स्कोर बोर्ड में थोड़ा सा इजाफा होता है। और चौथे छक्के के लिए जब अश्विन जाते हैं तब जाके वहां पे अश्विन फंस जाते हैं और बाउंड्री पर कैच पकड़े जाते हैं। और उसके बाद Riyan parag ने जो बैटिंग की और उससे पहले हेटमायर ने कुछ रन बनाए, चौदह रन बनाए सात गेंद खेल के, चूंकि वहां पे हेटमायर को ज़्यादा मौका नहीं मिला और नॉट आउट चौदह रन बनाए और बेहतरीन बैटिंग रही उनकी। उससे पहले Riyan parag ने भी अच्छी बैटिंग की थी और लास्ट ओवर में जब Riyan parag को जो नॉर्थ जे नोकिया दिल्ली से बॉलिंग करने के लिए आते हैं, एक सौ पचास की स्पीड डालते हैं, तब जाकर के वहाँ पे तीन चौके और दो छक्के लगाते हैं लास्ट ओवर में और लास्ट बॉल पे सिंगल लेते हैं। Riyan parag टोटल पैंतालीस बॉलों का सामना करते हैं, जिसमें छब्बीस पहले जो छब्बीस बॉल खेले थे उसमें मात्र छब्बीस रन ही थे और उसके बाद जो उन्नीस बॉल का सामना करते हैं उसमें टोटल अंठावन रन जोड़ते हैं और टोटल स्कोर बोर्ड पे एक सौ पचासी रन और एक सौ छियासी का टारगेट दिल्ली को देती है। दिल्ली की शुरुआत थोड़ी सी अच्छी हुई, तीस रन में फर्स्ट विकेट मिचेल मार्श का गिरा। डेविड वार्नर को अच्छी शुरुआत मिली, डेविड वार्नर टोटल नाबाद उनचास रन बनाए। मिचेल मार्श के आउट होने के बाद एक विकेट तीस पे ही गिर जाती है, टोटल दो विकेट तीस पे गिरती है और दिल्ली फंसती हुई नजर आती है। rishabhpant आते हैं, अच्छी बैटिंग करते हैं, अच्छे कनेक्ट हो रहे थे। डेविड वार्नर भी अच्छी बैटिंग कर रहे थे और वो धीरे हो जाते हैं, जब विकेट गिरता है तो प्रेशर में आ जाते हैं और धीरे थोड़ा सा धीमा खेलना स्टार्ट कर देते हैं और यही गलती Delhi Capital से हो गई और वहां पे डेविड वार्नर उनचास रन बना के कैच आउट हो जाते हैं, स्लिप में कैच दे देते हैं। उसके बाद अक्षर पटेल आते हैं, अक्षर पटेल ने अच्छी बैटिंग की, चौदह रन बनाए, अच्छा कंट्रीब्यूट किया। पर लास्ट ओवर में जब मैच जाता है तब वहां पर एक ओवर में सत्रह रन की जरूरत होती है और आवेश खान बॉलिंग कर रहे थे। आवेश खान ने बहुत अच्छी बॉलिंग की, लगातार यॉर्कर डाल रहे थे और अक्षर पटेल के बैट से कनेक्ट नहीं हो पा रहा था और वहां पे Delhi Capital फंस जाती है और आवेश खान ने जो यॉर्कर डाल रहे थे वहां पे मौका नहीं मिल रहा था बैट्समैन को और टोटल बारह रन से Delhi Capital हार जाती है। तो Rajasthan Royals की बहुत अच्छी शुरुआत रही है, टोटल दो मैच खेली है और टॉप सेकंड पे अभी point table पे है, फर्स्ट नंबर पे सीएसके है और Rajasthan Royals सेकंड नंबर पे है। तो दिल्ली की जो playing 11 है, क्या होगा winning playing 11 Delhi Capital और उनके मैनेजमेंट सोचेंगे। Rajasthan Royals की तो थोड़ी सी अच्छी पटरी धर ली है और अच्छा वो खेल रहे हैं। उसके बाद सीएसके तो सब जानते हैं उसकी टीम हर हमेशा प्रत्येक साल अगर वो फाइनल में टॉप फोर में नहीं पहुंचती है तब जाके ब्रेकिंग न्यूज़ होती है। तो सीएसके फाइनल में बहुत ज़्यादा या टॉप फोर में जाती ही रहती है। तो Delhi Capital ki playing 11 क्या होगी आप कमेंट ज़रूर करें।